इस ने दिन से बेवकूप बना रहा तुम्हां आज मैं तिछे ुम्हां हम पास। हुग हुग यूह जोह आए काम। यूहां⁻ Staniski यूवदए एन्दारबगा नरबक्षक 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 तर्फ आसा ने में तरह को कि अजैने शुक्षक अगरति कि फिरिए यादर इन सबको लिए शरे लोग भहत्कर ना कि मैंने बहुत मेहनत से इने संभाला था ये सब लोग बहुत ही खतरनात जानवर हैं इन कुट्टों को संभाला हमारे ही नसी में लिखा था क्या करें सर एक बात कहूं सर सावधान रहिएगा पांच साल तक तुम लोग पीरियड में थे वह आज खत्म हो गया अब तुम लोगों को कड़ी सजा मिलेगी तुम सब अपकेदी हो तुम लोग साथ नहीं रह सकते हम तुम लोगों को भी बैरिक में शिप्ट करेंगे खाना पीना और वहीं पर रहना अगर तुम लोगों ने भागने की कोशिश की तो कोट में नहीं सीधे उपर जाओगे इन लोगों को भी बैरिक में शिप्ट करो यह सर्व कि अब कि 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 अगया है कि यहां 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 से बाहर निकाल दीजिए जितना पैसा चाहिए उतना देंगे कहां देना है कैसे देना है कहां पहुंचाना है सब कि तुम्हारी तरह मुझे भी जेल की हवा खाने के लिए मजबूर मत करो अगर कोई भी यहां से भागने की कोशिश करेगा ना को ली मार दूंगा यहां रहना है तो शांती से रहना अच्छा काम करोगे तो मरने के बाद भी लोग तुम्हें याद करेंगे समझे सब्सक्राइब करें रिपोर्ट कर दे रहा है कि चल अंदर जा रहा हूं ना साब यह चल जल दी चल जा रहा हूं साब अज़िए यह चूप रहे हैं तुम लड़की बात करने की तमिज नहीं किससे क्या मांगना मालूम नहीं तुझको साली हुआ है तो डी गैंग के क्या रहे हां अभी तर इसकी इंक्वाइरी हो रही थी आससाजा शुरू हो गई इसलिए इसे यहां लाया है हां हां देंक कैसे खूर रही है यह आची तरह से बैट का अलना डुलना बंद कर कर दो कर की कि अधिया हाँ गोरी तरफ दो अंधियों कि अधियुदा कुछ जाम गूंभी तो कि अधियुक्ति कॉट्च आपके लिखे आर्टिकल से असंबली में आपोजेशन पार्टिक लोगों ने एकदम हंगामा कर दिया सरकार अगर equality ना दे तो हम चुप कैसे रहेंगे सर हज यात्रा के लिए fund release करेंगे काशी यात्रा के लिए नहीं हैसे कैसे चलेगा यह लोग सिफ एक community का ख्याल रखते हैं दूसरे की परवाई नहीं करते बस यही बात सामने लाने के लिए article लिखा था बात सामने आ गई संध्या प्लीज सिट रहें यहभी है यह अख्री आठ का है संध्या और लिखने के लिए क्या बागे मेडम वो क्रीमिनेल के बारे में है पेपर में अकबार में निूज में रोज देख के पक चुके हैं हम यह साल तो ट्रायल था कोट ने डेट पनिशमंट दी है आठ गरफ क ये लोग निर्दोश लग रहे हैं हम तो पब्लिक के लिए नियूज और ओपीनियन दे सकते हैं जस्टिस नहीं दे सकते हैं समाज के लिए कानून के लिए ये लोग दोशी हो सकते हैं पर मेरी राई ये है कि ये लोग निर्दोश हैं I think we need to dig into it अभी मैडम इट्स ओवर इतने सालों के वाद विवास से और जिसस से इस प्रूब्ड ये तुम्हारी सोच है संध्या जरूरी नहीं है कि तुम्हारी सोच सही हो ओ वो लोग इनोसेंट है आपकी नजर में ऐसा आपको लगता है ये सच है शायद तुम ठीक कह रही हो पर जो अभी है हम धून लेंगे सर डोंट वेस्ट यूर टाइम इस पीपल आर नौट फॉर सिंपती उन लोगों का साथ देने के लिए कोई नहीं है लेकिन आप क्यों साथ दे रहे हो अभी एक्जाक्ली यूरेस्ट पॉइंट दिस इस दे रीजन सर इनके आगे पीछे कोई नही लेकिन ये असी केस में कितने गवाम मिले जानते हो सर केवल बारा या तेरा मैंने सही कहा ना संध्या माडम जब असी कतल हो रहे थे तब पॉलिस डिपार्टमेंट क्या कर रहा था सर अभी एक मिनिट हां अभी आर्यू सीरियस ये किस तुम हैंडल करोगे हम येस इस केस में तुम जो नहीं जानती वो मैं अच्छी तरह से जानती हूं लेट मी ट्राइब देर विस अन्यू बिगिनिंग इन एवरी एंड यू नो अरे आईए बैडम आईए बैठी न प्राइम रिपोर्टर आपकी दुकान में सारा माल चोरी का है चोरों से माल खरीतने हैं आप देखो सारा समान डूपलिकेट है कुछ भी ओरिजनल नहीं लोगों को क्यों फसाते हो स्मगलिंग भी करते हो अरे मैडम अरे क्या बोल रही है आप आप तो पूरी फिल्म ही बा आपको भी अरेस्ट कर लिया गया था, याद है? यह, क्या बोल रही है मैडम आप, यह आप बिल्कुल जूट बोल रही है, हमें बेफाल तो पुलिस क्यों उठाके ले जाएगी, हमने ऐसा कोई काम ही नहीं किया, आप जो भी बोल रही है, हमें तो समझ ही नहीं आ रहा है मैडम, आप यहां से निकल जाएए, निकल जाएए सब्सक्राइब आपको समझ नहीं आ रहे हैं ना समझ आएगी एक दिन जब समझ आए तो इस नमबर पर फोन करना है अगर शुद्ध मॉर्णिक नाइब वॉट्ध मॉर्णिक नाइब नाइब बॉणिक नाइब व्यूद्ध कुछी में सर वो डी गैंग को फासी की सजा मिले ना सर उसी खुशी में है हरिश सर नौरमली एक अपराधी को अगर सजा मिले तो कोई भी पुलिस सेलेब्रेट नहीं करता बट इस केस में अगर हम लोगों ने सेलेब्रेट नहीं किया तो गलत होगा क्या कहते हो लेकिन क्यों सर यह क्रि हम पुलिस वालों के निशाने पर हमेशा ही रहते हैं वो हमें मारना चाहते हैं उस तो प्लैन करना पड़ेगा भाई ऐसे नहीं चलेगा पिना गलती किये इन लोगों ने हमें हासी की सजा दे दी यहां से हम आराम से भाग सकते हैं यहां लोग भी बहुत कम है उपरवला क्या करेगा हमें खुद को कुछ करना पड़ेगा कोई भी आके हमें यहां बचाएगा नहीं हमें अपने आपको बचाना पड़ेगा नहीं तो सब मरेंगे यह बात तो तुमने सही कही कुछ ना कु तो कुछ तो करना पड़ेगा लेकिन यहां से भागेंगे कैसे जेल में अगर हम रहेंगे तो वो हमें मार देंगे इसलिए हमें इस जेल के बाहर निकलना होगा यह जो उपर तारे हैं उसमें करंट है अगर हमने उसे चू लिया तो हम मरेंगे सरकर तो हमें फासी की सजा देने वाली हैै है ना तो हम यहांसे भागेंगे तेरी तो ज्यारे कमी नो तो तुम लोग यहांसे भागने का प्लेन बना रहे हो हां इतना असान नहीं है तुम्हारे लिए हम अपनी जिंदगी जोखम में नहीं डाल सकते तुम्हारी जगा हमें जेल का कुली बनके रहना पड़ेगा चलो हाँ अभी हम तो फिर तो वो डी गैंक के सीधे साधे बिचारे लोगों का रिसर्च कहा तक पहुचा हम आई नो नथिंग विल विल हापन पास सालों से ये लोग कितने खतरना क्रिमिनल हैं मैं जानती हूं वो इनोसेंट है ये प्रूफ करने के लिए क्या बाकि है अभी हाँ इस केस में भी ऐसा ही है हमें इसके बारे में जानना है लेकिन थोड़ा गहराई से कोई भी क्राइम प्रूफ करने के लिए सबसे मुख्य क्या होता है सर्कम्स्टेंशल एविदेंस इस फॉलोड बाई इसमें से कोई भी मैच होना चाहिए लेकिन हमें इस केस में कुछ भी नहीं मिला अगर कुछ मिला तो इन दोनों में क्या मिला ये दोनों तो कभी भी किसी वक्त बदल सकते हैं अगर ये दोनों में से कोई भी जूट निकले तो दो होल केस इस ये तो मुझे भी पता है वैसे तो सभी इस बात को जानते हैं ये गैंग लोगों को अरेस्ट करने से पहले इन लोगों पर F.I.R. फाइल करके कोट में प्रोड्यूस करने के लिए 45 दिन तक पोलिस टेशन छोड़के दूसरी जगाईने रखा गया क्यों रखा गया कहां रखा गया इन लोगों ने क्या किया था मैं ये सब अच्छी तरह से जानना चाहते आप मुझे मिलने यहां मताईए नहीं तो यहां मेरी जान का खत्रा है पैसो की लालच में तुमने जूट भी बूला होगा ना मैडम आपको क्या लगता है सिर्फ मोहन लाल को ही टॉर्चर किया गया उनके साथ साथ मुझे भी बहुत ज़दा टॉर्चर किया गया मैंने बहुत परिशानी सही है जो मैं आपको बयान नहीं कर सकता अगर ये बात तुमने किसी और को बताया जान से मार डालूँगा मैडम पूशताश के लिए मोहन लाल को लेकर गये थे ये आपको कैसे पता तुम्हारी तरह पैसे की लालच वाले दुनिया में बहुत मिल जाते हैं मारुसाला मारुसाला ये लोग यहां रहते थे तब ऐसा कुछ हुआ इन लोगों के उपर चोरी के इलजाम, कतल के इलजाम क्या आप इस बारे में जानते थे? देखिये, जब तक वो लड़के यहां पर थे ना उन्होंने चोरी की, ना उन्होंने डकेटी की पिशाचों ने हमारे घर पर नजर क्यों डाली मुझे इसका बिल्कुल भी पता नहीं है है सिर्फ एक नहीं मैडम चार-पांच लोगों ने मिलके मेरी बेटी की हिज़त लूट लिये चार-पांच लोग थे आपको कैसे पता हम यह तो कुछ भी पता नहीं मैडम वह पापी लोग तो पुलिस वालों के साथ लेकर आये थे इसी घर मेरी बेटी को इसी घर में हमारे अखों के सामने उसकी हिज़त के चित्रे-चित्रे कर दिया उन लोगों ने और हम कुछ नहीं कर भाए जब आप लोग घर पते और आपकी बेटी पर मेरा मतलब जब आपकी बेटी पे अत्याचार हो रहा था तो किसी पडोसी ने देखा था क्या नहीं मैडम हमने तो नहीं देखा था उस केस की इंवेस्टिगेशन टीम में आप भी शामिल थे ना हाँ जी और मुझे इस बात पर बहुत गर्व है बहुत अच्छी बात है सर पर देखने और क्या समझा रहे हैं चे साल चे साल से रहना सोना खाना पीना दिन रात इन लोगों के पीछे पड़े रहे और कानून की हिफाज़त करने के लिए पकड़कर कठोर सजा दिला दी कानून की हिफाज़त गुड़ वर्ड उन्हें अरेस्ट नहीं किया उन पर एफ़ायर फाइल नहीं किया और कोट में प्रड्यूस भी नहीं किया तो अन ओफिशली उन लोगों को कहा रखा था सर्थ क्राइम रिपोर्टर इस महिने के विश्टर लिस्ट को चेक करके फाइल करना आविल लुक अफ्र सर्थ सर्थ इसक्यूज में यस थैंक्यू सर्थ हाँ बैठ यह थैंक्यू अभी वेक्ति यस सर्थ मीडिया से यह राइट आप किससे मिलना चाहती हो लॉटरियस टी गैंग वालों से वो नोटोरियस है या इनुसिंट है यह बात वक्त ही बताएगा सर्थ आप लोग मीडिया वाले हों हम एक तरफ की सोचते हैं और आप दूसरी तरफ चले जाते हों सुनो मेडम पांच साल की मैनत है जब हमने उन्हें पकड़ा है कोट में पेडूस किया कोट ने उन्हें पांसी की सजा दी है और आप उन लोगों को विचारा कह रही है क्या करें सर हमारा काम ही ऐसा है हम इने इस तरह खुला छोड़ दें तो आप विरपन को भी विचारा कहेंगी समाज सिवा के नाम पर आप उन्हें अवाड दिला देंगी कभी नहीं जैराम सर अगर आपने अपनी इतनी साल की सर्विस में किसी भी बेगुना को सजा नहीं दी होगी तो मैं एक काम छोड़ दूँगी परमिशन दे दिया जाकर मिल लीजे थांक्यू सुनो चंदर सर इन्हें अंदर जाने दो हालो थीक है सर चंदर यह सर मैडम को आपको बुलाया है आए क्या हुआ सर स्वारी मैडम परमिशन कैंसिल हो गई वाट ऐसे कैंसिल अल अवाफ एमर्जंसी मैडम समझने की कोशिश करिए कैंसिल हो गई बस हालो मैं जहराम बोल रहा हूं हाँ सर बोलिए अभी वेक्ति नाम की रिपोर्टर डी गैंसे मिले के लिए थी जाने दीजे सर ये सब हमारे लिए आम बात है एनिवे थैंक्यू सर थैंक्स फॉर दा इंफॉर्मेशन कोई इंडियन एक्स्प्रेस रिपोर्टर डी गैंक से मिलने के लिए आई थी अभी वेक्ति इंडियन एक्स्प्रेस निउस्पेपर की सीनियर रिपोर्टर है अगर कोई भी बात हो तो वो खुद सीरियसली डील करती है सर अभी वो डी गैंक को नहीं छोड़ेगी वो केस को री इंवेस्टिगेट करने के लिए बहुत जोश में है कल के रेप और मुर्डर में आप किसी को बताना नहीं इसी सीक्रेट ही रहने दो आपको एक बात बताता हूँ सर डी गैंक के समबन में और सारि विटनेर्स के समबन में वो सारी आफिसम को मिलती रहती है सर एनिटाइम वो आपसे भी मिल सकती है सर खास करके 41 लोग की आपने जो इंक्वारी की थी ये बात उसे भी पता चल गई है सर वो इंक्वारी करके ही छोड़ेगी सर वो डेंजर है सर आप सेरा होश्या रही है तुम जल्दी उठके तयार है ना इसरे जेल में ले जाने का मतलब है कि तुम लोगों के सामने मौत खड़ी है इसलिए वो लेकर जा रहे हैं हलो बोलो क्या हुआ वो लोग कैदी है कहीं भी शिफ्ट हो सकते सर आप नहीं समझ रहे हैं डेट सेंटेंस को एग्जेक्यूट करने के लिए उन लोगों को वहां शिफ्ट कर दिया है सर और अफ असड़न इस जेल से उन्हें वहां शिफ्ट कर दिया है तो इसका मतलब है कि उन्हें जल्दी फासी पर लगताएंगे सर सर नो आप रॉनिंग आप टाइम आई नीड वन अपॉइंटमेंट सर प्लीज जर्मों कर लो से घंज कर अवैंर दिया है okay okay be cool अवी इस बीजस्टाम आप आ एStr san फैस्हूर जर्स था वाद कर दूत आव चलो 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 यह लोग कौन है राच्छा सन्नारा राच्छा सन्नारा कि क्या हो रहा है सर खाने में विर्यानी मिलेगी है चुपकर चुपकर क्या सर आप भी कि अच्छा सुनो मेरे प्यारे खैदियों निव बैरेक जेल में तुम लोग रह रहे हो यहां का किसी को पता नहीं यहां का कानून मेरे हाथ में हैं तुम लोग गेट के आगे नहीं जा सकते यहीं खाओगे यहीं पीओगे और यहीं पस अंडास करोगे समझ गए अब अगर जाने अंजाने तुम लोग गेट के पास पहुंच गए तो तो समझ लो तुम्हारी जिन्दगी का टाइम खात्म अब यह आदमी पागल है क्या अरे पागल नहीं हो तो जो मैं बोलूँगा वही तुम्हें सुनना चाहिए समझ गया क्या तुम लोगों के सामने जो सीधा-सादा इंसान नमाज पढ़ रहा है ना यह बहुत शातिर है यह मुसल्मान है इसलिए नमाज पढ़ रहा है इसने कि अरे तुम लोगों ने तो सिर्फ असी लोगों का ही कतल किया होगा इसने 200 लोगों को एक साथ बंप से उड़ा दिया टेरिस्ट है यह टेरिस्ट अरे बाप यह तुम जैसे राक्षसों का बाप है और तुम सब लोग इसके चेले तुम सब यहां पर इखटा हो गयो अब शांती शांति अबर अब यह अधैं सिले अष्टे लड़कियों मैलाओं और अश्रम में बुला करकर ले बैड्रूमे ले जाता है और वे करें तुम तो दिखने में बहुत भूली वाली दिखती हो क्या तुमने असी लोगों को मार डाला तुम्हारा नाम क्या है जूटा केस बना कर हमें अंदर डाल दिया हम लोग रोजी रोटी के लिए खुली का काम करते थे हमारे आगे पीछे कोई भी नहीं था इसलिए जूटे केस में फसाया तेरी तो तेरे जैसा हरामी बहुत देखी अंदर कोई मालवाल छुपा के रखाय के यह देख री थी इसमें शर्माने की क्या बात है यह पे सारे महिलाय है यहांपे कोई मर्द नहीं है यहां सब बाल बनाके नहां के कपड़ा पहनते हैं तेरे पास जो है न वो भी हमारे पास है समझी मेरी सुंदरी इन सब बातों में बहुत बड़ी खिलारी हैं तू अचा ये बता बगली अपने पती का खून तो यहां जेल में सड़ रही है तुझे शर्म नहीं आते हैं अधे बसकर का मीनी तू किसी से कम है क्या साली तुम भी तो बहुत बड़ी खिलाड़ी हो जाइदात के लिए अपनी बेटी को ही जहर दे कर तुमने मार डाला क्या आन मत बार एलोफार बत्ता में थू जो फोजा करेंगे और भाई शाप एक जा रहे हो अंतर जाना है अन्दर जाने के लिए पर्मिशन चाहिए उन्होंने बाब साव यहां जाने देजेन साहर जाने देजेन ठीक है चलो जाओ जाओ जली जाओ पता नहीं कहां से मुझ उठा कि आजाते हैं चल दरवाजा बंद कर दे सर पुटी गैंक से मिलने के लिए बाहर तीन लोग इंतजार कर रहे हैं कौन एक आदमी और दो महिला हैं हां सर नहीं मिल सकते वापस बेज़ दो सर कितना भी बोलो उन्हें वो लोग नाटा की करते हैं ठीक है अंदर लिया उन्हें यहां से बहुत नैंसे सब्सक्राइब करने के लिए तो मेरी पतनी है क्या आज सुबहे सुबहे उनको शिफ्ट किया गया है वहीं पर उन्हें फासी दी जाएगी इन सब को बार निकालो चलो इने भार लेकर जाओ चलो पीछ दो लेकर जाओ चलो जदी लेकर जाओ सब कुछ नहीं किया है और यह दी गैंके ही लोग थे रोज चले आते हैं तंक करने के लिए यह तो आम बात है मेम साब पीने के लिए पानी दीजिए गला सूक रहा है मेम साब थोड़ा सा पानी पिला दीजिए एक मिन रुको अहाँ मेम साब्से लोगो कर देम कőदस जसा लोग सबर्ड़ाँ महाँ जसे तो इनत्वाल क मेम बात है कि आपूलोगा पामेंग साथ आप अपूलोगा? अमेंक साथ? सर इस इंसिरेंट को हुए एक घंटा हो गया है हस्बेंट अब्राउड में साफ्ट्रेयर इंजिनियर है पिरेंट्स आये हैं घर से सभी इवेल्यूबल चीजे चोरी हो गई है कुछ भी छोड़ा नहीं है सर मुझे शक है कि गैंग रेप हुआ है मेडिया को फोन किया था नहीं सर अभी तक बताया नहीं मत बताना जी सर बॉड़ी को को स्माटम के लिए बेजो ओके सर कर दो दो आपार नहीं मत बताना जी सर दो कि अजय है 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 चंद्रिका पिछले बुद्वार को तुम लोग कहां थे कोड़ गए थे साब वह अकिल साब ने आने के लिए कहा था इसलिए गए थे साब वहां कितने बज़ गए थे और बीच में वहां से कहां गए थे अब कहीं नहीं गए थे साब हम तो वकील साहब से मिलने के लिए गए थे वहां उनका इंतिजार कर रहे थे बस उसके बाद कहीं नहीं गए साब ऐसा है क्या प्रताप साब क्या यह लोग सही बोले हैं इसका तुम पता करो ओके सार तुमारे आदमी लोग जेल में और तुम कहती हो कि तुम लोग कोट में गए थे ठीक है एए कल से तुम सब यहां थाने में आके साइन करके वाद में कहीं जाओगे समझ में आया है ओके निकलो निकलो यहां से आओ मालूम है यही है उमेजा आपने बहुत रेप के अपने बहुत रेप के कैसे कि हमें बताईए हां भाई हम भी सुने बहुत दिन हो चुके भाई भाई आजरा सुनाएं ना शुनाएं ना यहां यहां अ तो भईयो इस उमेश ने आप तक 36 बलातकार किये है एक कमीने ए उमेश जा तुमने जिस स्कूल में पढ़ाई किये यह वहां के प्रिंसिपल है तुम नालाइक लोग सिर्फ जिंदर लड़कियों का ही रेप करते हो इसने तो मरी हुई मैलाओं के साथ भी रेप किया है समझे जानते हों किस से बात कर रहे हूं यह बहुत ही खतरनाग गैंका है तुछ पर दिन बार उपर वाले का नाम लेता रहता है और रेप की कहानिया सुनाता रहता है नालाइक एक मारूंगा तुरह दिमाह घिल जाएका पागल वहां क्या कर रहें तुम लोग हुआ है जल्दी से अंदर जा चाल जा रही हूं ना अपने आपको बहुत शाणी सामस्ते क्या कि एक और दोकर आसा गरती हो तेरे चिकने बदन को देवकर मेरा का मूड बन गया अरे यह तो बिचारी है तुझे तो रात होती तो मूड आ जाता है तो दूसरे गामरे में डालने के लिए बोला तो भी नहीं सुनते हैं मैं तो कहां पख़ गई अच्छी नेंदा रही अरे में सोने दो आजा आजा सोजा मेरे बाजू हाँ हाई अभी सब सुनों बहुत इंफिलेंस से तुम बेलगाम जेल जाकर के डी गैंग से मिल सकती हो पर्मिशन ला दिया है सच में यहां अर्यूंबट काटिल बना दिया है कल प्रेस वाला आ रहा है समझ में नहीं आ रहे क्यों आ रहा है हमको तो सब की नजर में कातिल बना दिया है पुलिस वालों ने हमारी जिन्दगी नर्क बना दिया है और उपर से ये प्रेस वाले ये हमें और दर्द देने आएंगे क्या पता नहीं ये तो हमारी कहानी छापके पैसा कमाने का धुंदा है। हाँ, हम करे तो क्या करे। हम लोग गरीब है ना, इसलिए ये लोग हमारे साथ अपनी मनमानी करते हैं। हमारे गाव की लड़कियों से शादी करने के लिए कोई बाहर का लड़का तैयार नहीं हो रहा है, समझे। एक बार उस प्रेस वाली को आने दो, फिर हम उसे बताएंगे। सब अपना अपना फाइदा उठाते हैं। नुक्सान तो हमें ही सहना पड़ता है न। देखते हैं कल। ला मुझे दे। क्राइम रिपोर्टर मैंने आपसे कहता नहीं, सब पापी हैं कहीं छूपके मैठे होंगे। कोटी, सूराज, नीराज, सब लोग कहां हो यहां। सबाव रहें। मैडम, इनकी गैंग में एक महिला भी है। यह भी उनके कारणामों में भागिदार है। नीचे बढ़ जा। आपसे कहां है। झाल मैं इन सब से आधा घंटा प्राइवेट में बात करना चाहती हूं आप बात करिए मैडम मैं यहीं पर रहता हूं परमिशन लेते समय स्पेसिफिकली ये मेंचन किया था सर आप बात समझने की प्लीज समझने की कोशिश कीजिए हमारी मजा कुड़ाएगी तुम्हारी मजा कुड़ाएगी तुम्हारी मौत के पहले तुम से मिलने के लिए आई है ना पेपर में फोटो छापकर हमारी मौत का मजा लेगी तुम्हार डालो इसे मैंने पहले का था कि मैं आपके साथ यहीं पर रुकता हूं लेकिन आपने मेरी बात सुनी नहीं अरे यह लोग इंसान नहीं जानवर हैं इंसान को मार कर उसका खून पिने वाले शैटान है यह लोग आपको किसने बोला कि यह लोग बेचारे हैं अरे उने मार रहे थे हो लोग राक्ष्णों की अउलाद हो एंसनों पापीयों है तुम लोग इनके साथ राक्ष्णों के जैसा बर्ताओ तुम लोगों की कोई गलती नहीं है अगर कोई और इनकी जगह पर होते तो ऐसा ही बरताफ करते हैं मैं जानती हूं सर मैं लोगों से मिलने के लिए बहुत मुश्किल से पर्मिशन लाई हूं सर मैं सिर्फ सच जानना चाहती हूँ जो सब इनके बारे में कहते हैं वो सच मैं इनके मूँ से सुनना चाहती हूं इसलिए मैं यहां पर आई हूँ मेरा यकीन कीजी मेडम मुझे माफ कर दीजे मैडम पेपर वालों की तरह हम आपको भी समझ गए थे गलती हो गई लेकिन हम ऐसे नहीं है हम तो मजदूर है मेडम इन लोगों ने गलत तरीके से अवे अंदर डाल दिया छे सालों से यह लोग पेपर में टीवी में हमारे मारे में गलत सलट मुझन किया मैड़ मूश को गलत समझ के आप एह लोग नियुकर आपने गलत में कर दिएं यह मीडम हमने अपनी जडिए में पुलीस नोसे और प्रेस बालओ से बहुत दर्द सहाए मैडम हम अपना दर्द आपको कैससे समझजाएंगे मैडम मैंडम हम लोगों को माफ कर द तो मैं आपको सब कुछ बता दूगा सब कुछ बता दूगा आपको सब बता दूगा आप आप नियाय दिलाएंगे ना मैडम अभी तक तुम सब को किन किन लोगों ने धोका दिया ये तो मैं नहीं जानती पर घबराओ मत मैंने आज तक जो भी सीखा है कसम है उस विद्ध्या की आत्मशक्ति की तुम्हें धोका नहीं दूगी तुम्हारी केस के बारे में बहुत जान लिया है पूछताच भी कर रही हूँ तुम्हारे बारे में जो भी लोग कहते हैं या फिर ये पोलिस वाले जो भी कहने की कोशिश करते हैं कि तुम खूनी हो रक्त पीने वाले शैतान हो पर मैं इस बात को नहीं मानती लोग चाहे जो भी कहें मैं अपने सिध्धान तो पर अटल हूँ मैं ये तो नहीं कह सकती कि सजा से आपको पूरी तरह से राहत मिले लेकिन आप सब पे जो कलंक लगा है मैं उसे मिटा कर रहूँगी लेकिन आप सब को सच बताना पड़ेगा आप समझ रहों ना सचाई जानना जरूरी है अगर आप लोग सच बताओगे तो इसी सचाई के आधार पर आप सब लोगों का भविश्य निर्भर करता है बताईए हम लोग बहुत तर्लिफ उठा के आए हमने सारे काम किये कुली का भी काम किया आठ साल पहले अपने मन में बहुत चाहत लेकर हम लोग हमारा गाउँ छोड़कर बैंगलोर आये थे हम अपना सारा सामान कुप्ता, मुर्की, सूवर सब लेकर शहर में पहुँच गये थे हमारा रहने का कोई ठीकान नहीं था अब इस प्लाइबों जाना है यह ज़्या देख रहा है चलना बादना उपर से जल्दी जल्दी यार वो गाउँ यह गाउँ छुप छुप कर हम गाउँ से शहर आ गए हैं अब यहां गाउँ हमें कितना साथ देखा हमें पता नहीं एक काम कर तिरह हैंडल चला मुझे मुझे दोना है चल्द बहुत तकलीफ सही है भाई मुझे तो लगता है कि इतना दुखदर्ध अब लोगोंने सह है वह सारे दुखदर्ध यह काव हमारे भुला देगा तुम्हें ड़कता है हां तुम सच कह रहा हो भाई भगवान करें हमारी सारे तकलीफे अभी तेक सुह रही है है कि अरे मेरी तबियत गडबड़ है मैं नहीं आ सक्ति तुम चलो आरे तेरी रात का सोती नहीं दिन मेरे चल ठाके ली कहीगी आज साम को एक घंटा ज्यादा काम करो तुम लोग, पैसे ज्यादा मिलेंगे अरे हम नहीं करेंगे, हमें जल्दी जारा है तुम लोग जिन्दीगी पर खूली बन कहीं रहोगे, लेकिन मेरी तरह मिस्टरी कभी नहीं बन पाओगे नमस्ते साब, हम सब लोगों को काम चाहिए जाब, हम सब तकलीप में है साब, अगर आप काम दोगे तो बहुत महरवानी होगी हम पे, दे दीजिये साब काम तुम लोग पहले काम कियो हो क्या, जो भी काम दूँगा करोगे क्या हाहा, हाहा, हम सब काम काम दो खुआ है, दूँगा को दो कुछ लोग उधर चले जाओ, और वार्थी मेरे साध मेरे हो चलो, चलो, चलो जल्दी खालो, नहीं तो तुम लोग खाने में ज्यादा वक्त लगाते हो, जल्दी खाके काम पर लग जा चलो बाहर कुछ special खाना खाके आते हैं बाहर special खाना खाने जाएंगे न तो ये लोग मुझे special ट्रेन में दाओं भेज देंगे, मैंने जाओंगा तू जा अरे दादा, इन लोगों से पहले खाकर हम वापस आजाएंगे, चलो आप, भूख तो लग रही है, क्या करें, चल, छल खाना खाके आते हैं, लेकिन जल्दी वापस आना पड़ेगा बहुत भूख लग रही है खाना खाने वालों को इस तरह से मत देखोने तो भूख ज़्यादा लगेगी, शाम को हम काम करने के बाद जो पैसे मिलेंगे उस पैसे से खाना बना के खाएंगे सुबा से कुछ भी नहीं खाया, बहुत भूख लगी है, सिंदगी बर हम भूख मैनत ही करते रहेंगे, खाना कब नसीब होगा लो, पीलो चलो बाहर जाके देखते, कुछ खाने के लिए मिल जाएंगे चलो मुझे बहुत भूख लो रही है, हम सब को खाना कैसे मिलेगा मैडम, हमें कुछ काम देदो, उसके बदली खाना देदो, पैसा नहीं चाहिए चलो चलो, यहां कोई काम बाम नहीं है, रूज की रोज आ जाते हैं, चलो भागो यहां से मैम सब, वो मैम सब, मैम सब, मैम सब, मैड़ा, बाहर आए मैम सब, कौन हो तुम लोग? मैम सब, मैम सब, कुछ खाने के लिए मिले करते हैं, हमें बहुत भूग लगी है, खाना खाके तीन दिन हो गए ठीक है, जो बाहर का कार है, वो साफ कर दो, हाँ, हाँ, ठीक है मैम सब, और हाँ, गार्डन भी क्लीन करो, हाँ, हाँ मैं आए मनी, मैंने पहले ही कहा था, कि मैं नहीं रहूंगा, तो यहां कोई काम नहीं करेगा, है, पागल कहीं का, लाइन से डाला, काम ठीक चे करो, हाँ मनी, बाहर खाना खाने के लिए जो गए थे, वो अभी तक आय क्यों नहीं, यह लो आ गए ए, खाने का टाइम खतम हुए, आदा घंटा हो गए, तुम लोग काम ठाम जोड के कहा चले गए थे, साहब आज के दिन हमें माफ कर दीजे, हमने खाना नहीं लाया था, खाने के लिए हम थोड़ा दूर गए थे, इसलिए देर हो गए, आप लोगों ने हमें काम दिया ऐसा सर्ब स्पोर्ट मेस है, ऴहतना, तीन दिन में ये दूसरा इल्सिटेंट है, जिस इस सर, हाँ हुआ है चलो चलो है चलो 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 यहां इतनी भीड क्यों है कुछ नहीं पता पुलिस में यह है चलो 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 साइट में खड़े रहो भाई हमारे यहां से जाने के बाद कुछ हुआ क्या क्या है क्या हुआ है एक लेडी का यहां मर्डर हुआ है जिसका सोना चांदी रूपिया पैसा सब लुटकर ले गाया बोलो यह बग्वाइब सुंब řिक मhem भंडर हुआ है थर्ष पता खाल करेदे यह प्यामनो değişके उजिक एाम सुन्ट कर दो कर दो कर दो सुनो प्रताप सर यह क्राइम टीम स्निफर डॉप और अपना फॉरंज सेक्ट डिपार्टमेंट सब को इमेडियेट इन्फर्म कर दो ठीक है सर इस मडर को देखते हुए शहर में जितने भी मडर हुए हैं सब एक जैसे हैं जी सर गॉट इट बिल्कुल हाँ दोपर में ये घरवाली ने आमें खाना दिया था लेकिन अभी हो एई साब इधर आप क्या नाम है तेरा हम को है साब क्या काम करता है लंदू कुली साब मैं यहीं पास में काम करता हूँ साब जब तुम लोग खाना खा रहे तो उस समय यहां कोई आया था क्या नहीं आया था साब हमारा काम खतम होने के बाद हमें खाना कहला था साब कब तक थे तुम लोग तेड़ बज़े से पाउने दो बज़े तक साब परताब सर ये मडर कितने बज़े हुआ था दो से दाए बज़े हुई थी सर अच्छा ए खाना खाके तुम लोग कहां गए थे खाना खाने के बाद हम लोग साइट पे चले गए थे साब याद करो जब तुम लोग खाना खा रहे थे शायद उस समय कोई घर पे आया होगा नहीं साब होई नहीं आया था और कुछ पूछने साब ठीक है जा प्रताब एक घंटे में आता हूँ तब तक तुम सारा काम खतम करो ठीक है सर क्या होगा सब्सक्राओय फिरया लेकिन गाड़ी की सब्ध करेंगे लेकिन गाड़ी की हालत है इसे ही रहेगी घला पूछ दब यह सब क्लच फोड़ओ पैसा तरका लेगा अरे तुछ बहुत पैसा कर दिया होगा मेरा नाम ले रही है सुनो तुमने इस सूर को बांद के क्यों रखा है इसे खोल के रखोगे तो इदर घूमे का बांद के रखे क्या फाइदा चलाट कुछ भी करके उसको पटाना जोरूरी है आख क्यारे पानी लाने में इतना वक्यों लगा जो लो एसे रहेगा तो तो यह सुस्ति रहेगा ना इसे खुला छोड़ोगे तो यह खेलेगा इसकी तब्यत सही रहेगी और महां से मिलेगा तो खुश हो जाएगा यह छोड़ दें और वापस नहीं आएगा तो क्या करोगे अरे यह पागल हमने खाना खा लिया है इसने खाना नहीं खाया इसलिए जोड़ दो यार जो जाओ टोगा इचेक्दूर्ण सी ले जाकर पल चुंड़ गैज्टोर्ड अरे तुम हमको कहा काक घुमारा हां तुम हो यहां पर क्यों लेकर आया है क्या काम है यहां पर हम लोग को सीथा घर जाना चाहें इदर आए इदर आए इदर आए इस वक्त तुम लोग कहां से आ रहे हो हम लोग फिल्म देखकर आ रहे हो इस तरफ कहां जा रहे हो अपने जोपड़ी के तरफ जा रहे है टिकट दिखाना कहां रहे हो इस दिखने गए होते तो टिकट दिखाओगे नहीं दोनों को विठा यह रा यह रा मेरे पास टिकेट पहले देखाते तो क्या होता चल गाड़ी में बैट तुम लोगों को गाड़ी में शोड़ देता हूं बैटो चले जाएंगे बैट अन्दर है बैट चलो साथ कितने सालों से यहां रहते हो एक महीनी से साथ कौन लाया था तुम्हें काम जहां मिलेगा हम लोग वहीं पर रुख जाते हैं साथ हम वारे पस काम नहीं ता हम यहां रुख गए साथ कोई यहां पहचान वाला है क्या नहीं कोई नहीं कि तुम लोग कितने लोग रहते हो हमारे साथ कृष्णा शिवानी मोना और है टोटल कितने लोग रहते हो कुल मिला के तेरा लोग रहते हैं साहब हम सब हुए साहब रोको ना है गाडी रुको टो कि अधे रहां है यहलो साहब नई चाहिए यहलो दन्यवासाब हुए हुए ह्ँए दन्यवासाब पूर्जा देख बुड़ा आ रहा है आने में इतनी देर क्यों हो गई है अरे अभी तो और देर हो जाता है पर उस पुलिस वाले ने अपनी गारी में यहां छोड़ दो पिच्चर देखने गए थे ना रास्ते में रोक लिया पुलिस ने बोले पिच्चर का टिकेट बाद में मुझे यादा है अरे टिकेट तो मेरी जेब में ही है दिखा दिया अरे बुड़े को क्यों मार खिलाया तू खाता तो चल जाता था अरे यह पॉलिस वाले हम गरीबों को चोर समझते और पैसे लूटते हैं मैं बहुत चाला को उस पॉलिस वाले ने हमको 100 रुप के साथ के महरवाली करता को इहां मदद भी नहिता हमें हम उस बेचारी ने हमें रह्म खाकर हम सब लोगों को खाना खिलाया था और पता नहीं कि शैतान ने उसकी जान लेना爾ी। जातीफ रुदा हुआ। कंः आहीं सब्सक्राइब यहन रहां से सब्सक्राइब लासे बाहर लाकर डाल दी है फोटोग्राफर, इनकी फोटो ठीक से कीचो, ओकसर, फेस पॉफेक्टली आरा चीए, ओकसर, रधा चलनीजी फेस, ओकसर, हाँ आएविडेंस को कलेक्ट करके बॉडि को इमीडिये पोस्माटम के लिए भेज तो, जी से तृट क्या कर रहे है, अरे इदर सूठी से लू ना आहां मौहन स्वार मिल्टिस फिनिश करके स्टेशन पर आ जाना अ किसा के आ तृट कि अगर को तकलीब हो रहा है तो तुड़ा पानी पी ले अरे ये तो सही नहीं हुआ कुछ ना कुछ तो करने पर हुआ कि अबे उथर चाँ चुप रहो यार सुबह से हो नहीं रही है तो कुछ नहीं होगा समझा मासा लेगा खा सब कुछ सही हो जाएगा अरे बहुत तक नहीं हो रही है यार जोला लगा के सब निकल जाएगा यहां प्रेशर मत निकाल देना मुख्य मंत्री जैसा प्रेशर देगा वह क्या मंत्री तुम लोग हमेशे वजाख करते हो तुम लोग को वजाख की सूची है बताओ मैं क्या करूब है अरे सा नहीं सोर से शोर से शर्च दिना हो गल्या हो जब को जाएगा अबहाद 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 एक लाएगा अबहाद शेज्च शेल आयरी्जिफ उपनी मैं करता हूं तुमंहारे लिए कुछ करता हूं ड़ता हूं या हूं तुम आपना ख्यालों को मैं आता हूं मैं के seleccion केला को जा है आई आगे आजे जाओ कि अब अब कि अब कि अब कि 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 भीक मागने के लिए सीधा अंदर आ गया निकलने आजे अब निकलने आजे अब भीक नहीं माग रहा हूं मैं तो यह भीक डेंल आया हूं दिखा तुम इसे भीक जिया आयो क्या तुम नेlish कहां से चुचा यह शुचाय से शूराय नहीं ह। मैं चूराया नहीं है कितने रुपए चाहिए आप सुछ समझ कि दे दीजिनों साब 200 रुपए दूँगा चलेगा क्या मैं आपको फोन करने जा रहा था कि मुझे मंदर के पास से मिली है इसे बेचना चाह रहा था यह चोड है चोड नहीं हूँ अपर बुढ़निंग सर मन मोहन गुद मॉरिंग सर एनी इनिफोर्मेशन सर मैंने सभी दुकानों में पूस्टाच की कोई क्रिमनल रिकॉर्ड नहीं है सर वह एक मामूली लेबर है वह चोरी करने की हिम्मत नहीं कर सकता लेकिन इसका चेहरा कहीं देखा हुआ लग रहा है सर उस दिन रात में जब हम लोग पेट्रोलिंग के सड़क पे खड़े थे वो लोग फिल्म देखके आ रहे थे उनमें से ये एक है ओके वो फाइल अच्छी तरह से चेक करूं जी सर्थ सब्सक्राइब भर को दोके जिनुट है थे चेक कर अच्यक्त निच्पनेॉँट में है चली तड़ वाल निच्टे वसेतरो आधा थे ये ख्यांट आप्गा है जब क्वादागा उइक निच्टाइए ये ख्याद सिर्ट आम्या उट अच्यान एफ देखाया है उब्सानत य मुझे कहां से चोरी किया और तुम्हारे साथ कौन-कौन है और पाकी सोना कहां छुपा के रखा है जल्दी बता चोरी करके हर चोर अपने आपको बेकुना ही समझता है यह हम जानते हैं सच बता दे तो तू बच जाएगा अब बोल मैंने चोरी नहीं कि सार अंगुटी मुझे सड़क से मिलीती सार यह बिचारी दर्द से तड़प रही है काम करकर के इसे कितनी तकलीफ सहनी पड़ती है हमें किसी भी हालत में इसे अस्पताल ले जाना चाहिए साहब नमस्ते साहब नमस्ते नमस्ते कि आओ तीन दिन से दिखाई नहीं दे रही हो उसे पैर में बहुत चोट लगी है साहब वो दर्द से तड़प रही है और तेज बुखार भी चड़ा है उसको टिकनेस का इंजेक्शन दिया था वो क्या होता है साहब अरे कैसे जाहिल हो तुम लोग टिकनेस का इंजेक्शन नहीं जानती हो इतना बड़ा कीला पैर में घुस जाने से पैर खराब हो जाएगा समझ गई कि हाँस दॉक्टर के पार जाने को बोला का उसके पार जाओ शो दबा इंजेक्शन दे या जल्दी लेकर जाना पैसे वैसे देने की ज़र्वत नहीं है उंसे मेरा नाम कहना जाजा जाजा कि अ पर दोग्तर उसे इंजेक्शन देदेगा वह बिल्कुल ठीक हो जाएगी वह खार भी उद्दर जाएगा है बागवान हमारा सबसमान कहा है सुर बिवा नहीं है कोटी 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 है था था इंग जोकित कि को जो कि अज़िए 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 अगर हमारे पास पैसा होता तो वह हमारे बीच होते है कि अब हमें काम रही है कि दीरे दीरे हमारी सब दूख का सब कुछ खतम हो रही थी उपर वाला का खेल देखो हमारे साथ ही सवैसा हो जब सब कुछ ठीक हो रहा था तब उसको उसको ही क्यों लेके गए उपर वाले प्रक्या के इलाज के लिए हमारे पास पैसे ना होने की के जैने से तुब खाएं कि मैं मर जाओं यही सोच कर हो पपने मुझे कोई रास्ता नहीं दिख रहा। कि जीने का कोई कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा हूं क्या करें कुछ पिसमझ नहीं आ रहा हूं अब टालो नहीं कि तो अब यह चलो दो डिलिए चलो ऑन्दर चलो यह चलो निंको अदर है चलो व्याव है आए नहीं है आए इसलोग आट का यह को अब कि दो चलो जो अदर बढ़नो इसलोग इसलोगा यहां यादा इसलोग एक प्रबिल में टीक तो कि अधिन तुम लोगों को यहां क्यों लाया है यह बात तुम्हें पता नहीं न तो चुपचा बैठे रहो एक तो वैसे हमारा धिमाग खराब है तुम लोगों को पकटने के लिए आज हम अपना परिवार छोड़के यहां बैठे हैं कि यहां पांच किलोमेटर तक कुछ भी नहीं है समझे क्या अगर भागने की कोशिश की तो एंकाउटर कर देंगे मनों वाओ टिंगू है उसे भी लेकर आना दर्द हो रहें क्या पता नहीं हमारा साप इन्हें लेकर आने के लिए क्यों बोल रहा है मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है जो वह बोलेंगे मान लेना आप हाल तो में मार मत खाना समझे आप जैसा कहो ठीके जब यहां हो लंगड़ा क्यों रहे हो क्या हुआ है मुझे तो बहुत मार है साप दस दिन हो गए मारते ही जा रहा है तो दुखते नहीं साप हमारी कोई गलती नहीं मैं आपके पाहों पढ़ता हूँ आप हमें चोड़ दीजे साप मैं कुछ नहीं कर सकता यह के साहप के हाथ मेरी वात समझोघ अभी तुम लोग का किया पर इसका प्रूद मारा है अधार dość है अधार चुर्द को इनी मिह से कैसे आओ अधारों यह क्वार नचाहता है यह घड़ा है सोब यह गलत कर रहे हैं और लो जो अधारों जोड़ तें है अब जोड़ दें साफ मैं इन से बचा लेजे ताफ में बेगुनाय है अपने कोई गुना नहीं किया साथ माल॥ जलो जल्दी हुम वेल्जो फर घुलो जल्दी दो वर जना औरृ दो जिळो पोड़े हैं हुक हम जल्दि चल जल्द derserd ha जल बैठ जाओ वहाँ पे बैठ ए बुड़्डे इधर आओ ए इधर आओ बैठ सहाब कपड़े निकाल कपड़े निकाल निकाल जल्दी कर लेड़ी लुंगी निकाल ए लुंगी निकाल जाओ वहाँ जाके खड़ा हो जाओ जाओ सहाब नहीं सहाब ऐसे मत करो सहाब सहाब पीछे मोड़ जाल पीछे मोड़ आत उपर गर आत उपर गर तो डंड़ा दो सहाब पड़े रहो सहाब सहाब पड़े रहो ए अगर तेरे मुँँ से कोई आवाज निकली तो ये सब मरेंगे समझ में आयो ये भी मरेगा आप पारा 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 आप पारावजा आप आप पाराव आप आप अप उस आप अ आप आप अ ऑन आप आप लुए है कि अदे जो जा कि खड़ा बजाओ ज़ल जा परगार्सक्राइए कि तर दे आए आइ मोड़ पीछे बोला ना पीछे मुड़ने को पीछे मुड़ पीदा खड़ा हो जा आवाज नहीं आनी चाहिए आवाज नहीं आनी चाहिए कि असकत बेड़ा हो फहीं आवाज पार्वाजमे जावाज आवाज प्रॉण प्रताप यह लोग ऐसे अपना मून नहीं खोलेंगे कोई दूसरा तरीका डूंड़ो ओके चलो हमने चोरी नहींगी वात साब को बता देते हैं चलो साब आप हमें क्यों लेकर आये हैं यह तो आपको पता ही चल गया होगा ना आपको जो अंगुटी इसके हाथों में मिली थी ना वह अंगुटी हमारी नहीं थी साब वह अंगुटी तो इसे मंदर में मिली थी हम तो पेट पालने के लिए कुली का काम करते हैं कोई काम नहीं था इसलिए भीक बांगते थे साब हमने चोरी मिलकुल नहीं की साब हम जोर नहीं हैं साब हमें चोर दीजिए अंगुटी मिल लेकिन बाकी सोना सब कहा है साब बाकी सोना कहा है पता नहीं मुझे तो एक अंगुठी मिली थी मंदिर से सारा सोना चोरी हो गया तुझे सिर्फ अंगुठी कैसे मिली अभी भी समय है सही सही बता दे साब समझ गया मैं मैं समझ गया वो सारा सुना देविस्थल वाले मंदि से मैंने ही चुराया था लेकिन आप इन सब को यहां क्यों लिया इनको छोड़ दीजे साब मैं आपके हाथ जोड़ता हूं छोड़ दीजे छोड़ दूं हम हाँ साब कर दोड़ दूं हां कर दो कर दो कर दो खो कि तरफ पर दियर कर दो हम अ हम आप यह ए पानी दे एक दम बन पॉला ना पानी साम पानी पानी है ए इतनी देर से पानी मांग रहा है पानी क्यों नहीं देते कर दो कर दो साहब क्या है क्या कि दो कया झुलाय है छोड़ दो सताहब क्या फिगारा है साहब क्या खूलाए फिर्चर कोई भी नहीं है हमारा चैहर गाव छोड़ कर अब यहां काम के लिए हमारे पीछे कोई रोने वाला कोई रोने वाला भी नहीं है हम अपना पेट बनने के लिए करते हैं अब भी वाग सकते हैं अगर छोड़ी नहीं कुरेंगे अच्छा है हमें तुम्हारे जैसे लोगों की जरुवत नहीं है oh साहप हम जो कह रहेा हमारी मां स्रीये है हमारी मां सती है साहप हमने कुई गुना नहीं किया है हमारी मां सदेगा है अभी कोई नहीं है हमने रेख्या कि व्यागी हो बताओ रिकाल JP तुम लोग को देखकर मुझे बहुत ही दूख हो रहा है एक बात मेरी मानोगी तुम बहुत अच्छे इंसाने आप मानेगे आप नीवाद कियों आप लोग फालतों मार खा रहे हो वो जो बोल रहे हो को मान जाओ ना जब हमने चोरी की नहीं है कुबूल करो कुबूल करो बोल रहे हैं कियो कुबूल करें बताइए इसलिए हमारी कोई मदद करने वाला नहीं है अगर हम लोगों ने उनकी बात नहीं मारी तो वह हम सब को जान से मार डालेंगे साफ हमने कुछ नहीं किया साफ फिर भी आपय मार रहे हैं हम सब को मार डालो साफ साफ पार डालो साफ दूसरों का कुणा हम पल्डात है और आपको सजा दे रहे हैं यह को सद्या है साफ हम चोर है पता चला तो लोग हमें जिन नहीं देंगे हमें चोर चोर कहने से अच्छा है हमें खत्म कर दिजिए साफ हमें जान से बड़ा मान और इज़त है साफ हमें मार डालें साफ हमें मार डालें साफ हम लोग जीना नहीं चाहते हैं साफ हमें मार डालें साफ हमें मार डालें साफ हमें मार डालें साफ ओ साब आप भी बचा सकते हों कुछ तो कीजिए साब साब सर नमस्कार सर क्या है सर मैं दस दिनों से इन लोगों को देख रहा हूं सर सर कोई दूसरा होता तो इतने टॉर्चर के बाद मान जाता मैंने भी इने चार पास दिनों से खाना नहीं दिया लेकिन किसे ने खाना मांगा नहीं सर मुझे इनसे बात करने से पता चला सर उन्हें अपने मरने से ज़्यादा मान और गौरों की चिंता है आप चाहे कितने भी कोशिश कर लो वो नहीं मानेंगे तुम्हें जो बताना था बता दिया अब जाओ एक रिक्वेस्ट है सर क्या है ये बहुत अच्छे लोग है सर इन्हें छोड़ दीए प्लीज ए जाओ ठीक है सर सर ओके सर जस्ट टॉन्टीफोर हार्स मना लोगा अब हुआ अब हुआ इस पुझाट इस पुझाट इस जाड़ दीए साब अभी तक शांत रहकर मैंने बहुत बड़ी कल्की की अब तिखाता हूं मैं तुम्हें एट जल एट रूप तहां भागती है आज मैं तुझे जिंदा नहीं खड़ूँगा मेरी इज़त को तार तार कर दूँगा तुम्हें इस दूप से बिवकूप बना रहा था आज मैं तुम्हें विर नचासे वे वंग वाराएब अववववववभ हमजड़ मुवशाव हुआ है इचे justement कंगे नो जान साम् एकलें अपो एछ कंगे जा हुआ है.. क्या चुछ आई में सब्सुनें कि आप प्तै ज कॉरेंगे.. ऑफ सब्सक्राच कि दरने है। पांग जो दो साथ, साहब बात करें साहब आदो मेरी बात मानोगे? हाँ साहब अाँ साहब भी किसे पांगा मानेगे? हाँ साहब मानेगे एक इंसान को जानवर बनने के लिए तुमा के लिए काफी हो एक इंसान के लिए। कर दो हो एक इंसान के लिए एक इंसान के लिए बनना के लिए।